हे दोस्तों, welcome to Wifi Classes. मेरा नाम है गौरव तिलथिया और आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा important PREVIOUS YEAR GK questions लेकर आया हूँ, जो कि इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, कई बार ये एग्जाम में आ चुके हैं। बिल्कुल 1999 से 2016 तक ये क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं। तो मैं आपको शानदार इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन पढ़ाऊंगा और अगर आपने ये वीडियो प्रॉपर ईमानदारी से देख लिया तो आपके दो नंबर बिल्कुल पक्के हो जाएंगे मेरे दोस्तों। तो चलो विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं, है ना। देखो 1999 से 2016 तक आए हैं, अब स्टार्ट करते हैं भाई। ध्यान से देखिएगा, PREVIOUS YEAR क्वेश्चन चल रहे हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है first Buddhist council was held at. क्या आपको पता है कि पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ हुई थी दोस्तों? तो पहली बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी राजगृह में। कहाँ हुई थी? राजगृह में। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अब देखो भाई, मैं आपको ये बता दिया कि पहली कहाँ हुई थी, लेकिन आपको क्या पता है कि दूसरी, तीसरी और चौथी कहाँ हुई थी? तो उसकी ट्रिक शानदार है, मैं बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा, आंखें बिल्कुल यहीं होनी चाहिए। ट्रिक है आर वी पी के, है ना। तो पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ हुई थी दोस्तों? राजगिरी में। दूसरी हुई थी दोस्तों वैशाली में। तीसरी हुई थी दोस्तों पाटलिपुत्र में। और चौथी हुई थी दोस्तों कुंडलवन नाम की एक जगह है कश्मीर में, कुंडलवन। तो आर वी पी के, एक बार फिर से बताऊंगा, आर वी पी और के। पहली Buddhist council Rajgiri, second Vaishali, तीसरी पाटलिपुत्र और चौथी कुंडलवन कश्मीर। ऑल राइट दोस्तों, आपको ये बहुत हेल्प मिलेगी और यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, इंपॉर्टेंट बात है ये, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या है? सेकंड क्वेश्चन है deepest ocean in the world. Do you know which is the deepest deepest ocean in the world? तो दोस्तों उसका नाम है मरियाना ट्रेंच, है ना। बहुत गहरा है ये, बहुत ही ज़्यादा है। मैं आपसे पूछता हूँ कि इसका कितना गहरा है ये, पूरा प्रॉपर वैल्यू बताओ इसकी। मैं चाहता हूँ कि आप इसका आंसर दें कि मरियाना ट्रेंच कितना गहरा है, ठीक है भाई। बहुत गहरा है, सबसे ज़्यादा यही है। अभी एक औरत गई थी कोई, कैथरीन डी सुलेवन नाम की, जो मरियाना ट्रेंच के बिल्कुल डीपेस्ट पॉइंट को टच करके आई है। सोच रहे हो, ये बहुत खतरनाक बात है कि डीपेस्ट पॉइंट में कोई गया होगा। तो आप बताइए कि डीपेस्ट ओशन जो मरियाना ट्रेंच है उसकी गहराई कितनी है प्रॉपर। ओके दोस्तों, और ये है कहाँ दोस्तों? ये ये अपने पैसिफिक ओशन में है, है ना। और कोई पढ़ने वाला सिंसियर बंदा है तो वो ये भी बता दे मुझे कि वो नॉर्थ पैसिफिक ओशन में है या साउथ में है। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। तो ज़रूर आंसर बताइए दोस्तों, मैं उम्मीद करूँगा कि आप आंसर देंगे। थर्ड वाला क्या है question, what is the study of moon? Moon की स्टडी को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं दोस्तों सेलेनोलॉजी। क्या बोलते हैं? सेलेनोलॉजी। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा। मैंने एक वीडियो बना दिया जिसमें काफ़ी स्टडीज़ मैंने पढ़ाया, फंगस, फाइकोलॉजी, माइकोलॉजी, तो आप जाके देखिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, तो आप देख लीजिएगा। फोर्थ वाला क्या है? ये इंपॉर्टेंट है, earth rotates completely in how much time. जो अपना अर्थ है दोस्तों वो अपनी एक्सेस पे कितनी कितनी देर में घूमता है प्रॉपर, एक पूरा राउंड कब लगा लेता है अपना अर्थ? वो लगाता है दोस्तों ट्वेंटी थ्री आवर छप्पन मिनट फोर्टी नाइन सेकेंड, इसलिए वो उसको ओवरऑल चौबीस घंटे बोल देते हैं। लेकिन अगर किसी ने एग्जैक्ट डिटेल पूछ ली तो आपको पता होना चाहिए twenty three hour fifty six minute forty nine seconds earth अपनी अपनी धुरी, क्या बोलेंगे हिंदी में, धुरी पे घूम जाता है, मतलब अपनी एक्सेस पे पूरा एक टर्न ले लेता है, यहाँ से स्टार्ट होता है और यहीं आगे ख़त्म हो जाता है पूरे चौबीस घंटे में, जो कि एग्जैक्ट ये है। ओके, ध्यान रखने वाली बात है ये। फिफ्थ है what is the name of world's fresh water lake. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इन, इसका नाम क्या है, वर्ल्ड का सबसे फ्रेश वाटर लेक कौन सा है दोस्तों? ये है सुपीरियर लेक है इसका नाम, ये नॉर्थ अमेरिका में है। इसको याद मैंने ऐसे रखा दोस्तों कि जो ऑब्वियसली जो नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका वाले यूएसए वाले बहुत रईस होते हैं और वो बहुत ज़्यादा सुपीरियर क्वालिटी का पानी पीते हैं, फ्रेश वाटर पीते हैं। इस तरीके से मैंने लिंक किया था, मुझे याद हो गया था, तो आपको भी हो जाएगा कि यूएसए के लोग बहुत ज़्यादा पैसे वाले होते हैं तो वो सुपीरियर क्वालिटी का फ्रेश वाटर पीते हैं, तो सुपीरियर लेक मुझे ऐसे याद हो गया। और नॉर्थ अमेरिका सिंपल है। ओके दोस्तों, सिक्स देखिए, ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये Mahabharata is also known as, ये 2019 के आईबी के पेपर में क्वेश्चन आया था। ये जो 2019 में आईबी का पेपर हुआ था ना, इंटेलिजेंस ब्यूरो का, उसमें ये क्वेश्चन आया था कि महाभारत को और क्या बोलते हैं, तो इसका नाम है दोस्तों जय संहिता, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। सेवन देखिए, ये है who propounded that earth rotates around the sun. किसने ये बोल दिया था भाई कि जो अपना सन है और जो अर्थ है, तो अर्थ सन के चक्कर लगाता है, अपनी पृथ्वी है ना सन, सन के चक्कर लगाती है, ये किस बंदे ने ये बात बोली थी? तो इनका नाम है कॉपरनिकस। एक एक बार पढ़ लीजिए, इंपॉर्टेंट है, आपको हेल्प मिलेगी। कॉपरनिकस ने ये बात बोली थी भाई कि अपना जो अर्थ है वो सूर्य के चक्कर लगाता है, जो कि बहुत सही बात बोली उसने, ठीक है। अब एक और बात देखो, एक बंदे ने और था एक बंदा जिसने बोला who said planets rotates around the sun. इसने भी ये बात बोली कि जो सन तो अपना सेंटर ऑफ, मतलब सेंटर ऑफ वो मास बोलेंगे, बिल्कुल सेंटर पे है, सेंटर ऑफ मास नहीं बोलेंगे, सेंटर पे है। तो इस सन के चक्कर भी कौन लगाता है, अपने प्लैनेट्स लगाते हैं। इसी तरीके से अपना अर्थ भी लगाता है। दोनों ने एक ही बात बोली है लेकिन अलग अलग बंदे ने बोली है। तो इनका नाम भी ध्यान रखिएगा कि भैया प्लैनेट सन के राउंड कौन लगाता है, जो सन के राउंड जो प्लैनेट लगाते हैं वो केपलर ने बोला था। ओके, नाइन्थ वाला क्वेश्चन है light of sun reaches on earth in how much time. जो अपने सन का दोस्तों लाइट है, है ना, प्रकाश है, वो अपने पृथ्वी तक कितनी देर में आ जाता है, ये बात इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये पता भी होनी चाहिए एज अ इंडियन, और आपको मतलब थोड़ा नॉलेज होना चाहिए एस्ट्रोलॉजी एस्ट्रोनॉमी का। तो जो सन का लाइट है वो आठ मिनट बीस सेकंड में अपनी धरती पे आ जाता है, मतलब इतनी स्पीड में लाइट आता है, समझ रहे हो आप। आपको पता है कि एक सेकंड में स्पीड कितनी होती है लाइट की, थ्री इंटू टेन की पावर माइनस ये, ये, है ना। तो इतनी स्पीड के होने के बाद भी आठ मिनट लग जाते हैं सन से आने पे लाइट को, ठीक है भाई। तो ये ध्यान रखने वाली बात है।
और फिर क्या है, टेंथ है, ये इंपॉर्टेंट है, Jana Gana Mana song accepted on which date. दोस्तों ये जन गण मन जो अपना नेशनल एंथम है, जो कि रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने लिखा था, वो कब अडॉप्ट कर लिया गया था? तो दोस्तों वो 26 जनवरी जो अपनी रिपब्लिक डे है ना, है ना, उसके दो दिन पहले 24 जनवरी 1950 को जन गण मन सॉन्ग को अडॉप्ट कर लिया गया था, एक्सेप्ट कर लिया गया था कि हाँ भाई हम इसको गाएंगे, अब इसको मतलब रखेंगे अपने भारत में, इस गाने को गाते रहेंगे। तो ये अडॉप्ट हो गया था। तो ये इंपॉर्टेंट डेट है, क्वेश्चन आ जाता है कि भैया क्या डेट थी बताइए, कौन सा सॉन्ग अडॉप्ट हुआ था और कब हुआ था। तो जनगण मन सॉन्ग का नाम था, लिखा किसने था, रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने, और 24 जनवरी 1950 को अडॉप्ट हो गया था। ओके, इलेवंथ वाला देखिए, who made the rules regarding citizenship. दोस्तों सिटीजनशिप से रिलेटेड रूल्स कौन बनाता है? बहुत सिंपल और अच्छा क्वेश्चन है, President. ठीक है भाई, President बहुत इंपॉर्टेंट बंदा है। मैंने एक वीडियो बना दिया है जिसमें President के बारे में काफ़ी बात बताई है कि President किस किस बंदे को नियुक्त कर सकता है, किस किस बंदे की अपॉइंटमेंट कर सकता है, किस बंदे को निकाल सकता है, सारा कुछ बताया मैंने। पूरा अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को कौन अपॉइंट करता है, President. कैग ऑफ इंडिया को कौन करता है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल को President, है ना। बहुत सारे लोग जितने भी हैं, गवर्नर को कौन अपॉइंट करता है, President. मैक्सिमम लोगों को, आईएएस लोगों को कौन अपॉइंट करता है, President. आईएएस के चेयरमैन को कौन अपॉइंट करता है, President. सारा कुछ मैंने प्रॉपर बता दिया है। मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाल दूंगा, आप जाके देख लीजिएगा, आपको बहुत मिलेगी, हेल्प मिलेगी और आप कहेंगे बहुत कुछ सीखने को मिला। ठीक है भाई। ट्वेल्थ वाला है दोस्तों, uniform civil code comes under article. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Uniform civil code comes under article 44। बिल्कुल तोते की तरह इसको रट लो भाई, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। अब थोड़ा सा सुन लो कि आर्टिकल 44 क्या है भाई। आर्टिकल 44 ये है कि उसमें मतलब, आ, अपने भारत सरकार ने मतलब कुछ नियम बनाए हैं जिसमें सारे सब बंदों को एक साथ ट्रीट किया जाएगा, है ना। जैसे एग्जांपल बताओ, जैसे डाइवोर्स है ना, डाइवोर्स जो होता है तो उसमें जो लीगल रूल्स एंड रेगुलेशन है वो आर्टिकल 44 के तहत आते हैं। जो प्रॉपर्टी होती है, जैसे कुछ लोग क्या, बच्चे लोग माँ बाप के रहते समय भी पता नहीं कर पाते कि भाई प्रॉपर्टी का बंटवारा किस किस के बीच में होगा, तो उनके माँ बाप के जाने के बाद कैसे कर पाएंगे, तो वो जितना भी टंटा लफड़ा है ना वो प्रॉपर्टी का, वो सब यूनिफॉर्म सिविल कोड के अंदर आता है। जो मैरिज वगैरह होती है भाई, वो सब यूनिफॉर्म सिविल कोड के अंदर आती है। तो बस इतना याद रखिएगा कि article 44 comes under is known as uniform civil code, और उसमें डाइवोर्स, प्रॉपर्टी सिस्टम और मैरिज वगैरह कंसिडर होती हैं। इतना याद रखिए बस अभी तो। थर्टींथ वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, यह है equality before law in article 14। Important दोस्तों, अच्छे से याद करिएगा। आर्टिकल 14 को बोलते हैं equality before law comes from, कहाँ से आया है दोस्तों ये? ये ब्रिटेन से लिया दोस्तों हमने, है ना। ब्रिटेन बोले तो इंग्लैंड, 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 ठीक है, अपने जो ब्रिटिशर्स लोग राज करके गए ना वो, तो ब्रिटेन से ये वाला आइडिया लिया है इक्वालिटी बिफोर लॉ का कि भाई साहब इक्वालिटी बिफोर लॉ मतलब आर्टिकल 14, यहाँ किसी के बाप की नहीं चलेगी, हर बंदे को एक साथ ट्रीट किया जाएगा, भले ही आप शाहरुख खान हो, चाहे सलमान खान हो, चाहे प्राइम मिनिस्टर ही नरेंद्र मोदी जी क्यों ना हो, अगर आपने गलती करी है तो आपको सज़ा मिलेगी, है ना। अगर किसी ने सज़ा मतलब किसी का मर्डर कर दिया है तो भले वो कितने बड़े बाप की औलाद हो, है ना, भले नवाब खानदान का क्यों ना हो, उसको सज़ा मिलेगी। तो ये बोलते हैं इक्वालिटी बिफोर लॉ को। ठीक है भाई, तो टेंशन की कोई बात नहीं है, अपने भारत के संविधान में बिल्कुल सबको इक्वल ट्रीट किया गया है, तो ये बहुत अच्छी बात है।
है ना, यहाँ किसी की नहीं चलेगी, भले तुम नेता हो चाहे कुछ हो, अगर गलती करी है तो आपको सज़ा मिलेगी। ये बोलता है आर्टिकल 14 ठीक है, सबको बराबरी का हक मिलेगा। अब देखो 14 क्या है, 14 है India's distance from north to south. दोस्तों नॉर्थ से साउथ का इंडिया का डिस्टेंस क्या है, अपना भारत इतना बड़ा है पूरा, तो इसका डिस्टेंस बताइए। ये है 3214 किलोमीटर। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वैल्यू को याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि इंडिया का डिस्टेंस नॉर्थ टू साउथ से कितना है, 3214। ठीक है, अब देखो एक और फिफ्टींथ क्वेश्चन है India's distance from east to west, तो इसका डिस्टेंस है दोस्तों 2933 किलोमीटर। मैंने ऐसे याद रखा था कि ऑब्वियसली जो बंदा बड़ा होगा, जैसे अमिताभ बच्चन जी हैं, इतने बड़े हैं, ठीक है, तो उनकी लेंथ बड़ी ये होगी, उनकी हाइट बड़ी होगी और उनकी ब्रेथ कम होगी। तो इसी तरीके से मैंने याद कर लिया कि जो इंडिया नॉर्थ से साउथ जो है, नॉर्थ से साउथ इसका डिस्टेंस ज़्यादा होगा तीन हज़ार दो सौ चौदह, और जो ब्रेथ वाला जो है east to west, east to west वो थोड़ा कम होगा 2933। इस तरीके से मैंने याद कर लिया। अगर कहीं ऑप्शन दिख गया तो मैं टिक लगा दूंगा। इस तरीके से आप याद रखिएगा। अब क्या भाई, अब सिक्सटीन वाला ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, at which place river Bhagirathi, दोस्तों गलती गलती से लिखा गया भागीरथी है वो, है ना, Bhagirathi and Alaknanda river meets and from Ganga river. दोस्तों दो रिवर हैं, भागीरथी और अलकनंदा, है ना, वो मिलती हैं और गंगा का निर्माण कर देती हैं। ठीक है, तो भैया मैं ये बोल रहा हूँ कि ये कहाँ मिलती हैं, क्वेश्चन ये है इसका कि कौन सी प्लेस में भागीरथी और अलकनंदा रिवर मिलती हैं। तो ये मिलती है दोस्तों उत्तराखंड में देवप्रयाग नाम की जगह पे। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ चुका है कई बार कि भागीरथी और अलकनंदा रिवर मिलती हैं, ये कहाँ मिलती हैं, उत्तराखंड में देवप्रयाग नाम की जगह पर। बहुत इंपॉर्टेंट, ओके, ध्यान रखिएगा इस बात को। चलो सेवनटीन्थ वाला देखिए, सेवनटीन्थ क्या है, the fundamental rights can be suspended during emergency by the president of India under which article. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये है आर्टिकल 359। इसको कैसे याद रखोगे आप, एक बार फिर से पढ़ेंगे हम कि the fundamental rights can be suspended during emergency by the president of India under which article. जो अपने फंडामेंटल राइट्स होते हैं ना दोस्तों, वो सस्पेंड सस्पेंड हो जाते हैं जब इमरजेंसी लगती है तो, तो ये President कर सकता है ये। तो आर्टिकल 359 के तहत अपना राष्ट्रपति फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड कर सकता है इमरजेंसी जब लगती है तब। ठीक है, ये तो याद हो गया आपको, लेकिन मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप इसका ज़रूर आंसर दे दो दोस्तों। अगर नहीं पता तो गूगल करें कि इमरजेंसी लगने के बाद भी कौन से वो दो आर्टिकल हैं जो सस्पेंड नहीं होते हैं। मेरा क्वेश्चन एक बार फिर से सुनिए, इमरजेंसी लगने के बाद भी कौन से वो दो आर्टिकल हैं जो सस्पेंड नहीं होते हैं। अगर नहीं पता तो दोस्तों गूगल करिए जस्ट अभी और आंसर लिखिए। मैं चाहता हूं कि आपकी ग्रोथ और आपको पता चले कि हाँ भाई क्या मैंने पूछा है, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है। मैं अभी बता दूंगा, कोई मतलब नहीं निकलेगा, आप खुद सर्च कर करेंगे, है ना, खुद सर्च करेंगे तो ज़्यादा दिमाग में चीज़ें रहेंगी। तो आप देख लीजिएगा, मैं उम्मीद करूँगा इसका आंसर भी आप देंगे।
Eighteen a writ petition can be filed in the high court under article 226। दोस्तों जो रिट्स होती हैं अपनी, पाँच रिट्स होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रिट्स होती हैं ये, तो हाई कोर्ट रिट जारी कर सकता है किस आर्टिकल के तहत? तो दोस्तों आर्टिकल 226 के तहत हाई कोर्ट रिट जारी कर सकता है। अगर आपको समझ में नहीं आती कि रिट्स क्या होती हैं तो मैं ये भी डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो डाल दूंगा, मैंने प्रॉपर पूरी मैंडमस, सर्टियोरी, प्रोहिबिशन, है ना, हैबियस कॉर्पस सब कुछ प्रॉपर बताया है, तो आप एक बार जाके देख लेंगे, गारंटी है 110% आपको पूरा समझ में आएगा और आप कहेंगे कि मुझे पूरा समझ में आ गया। ठीक है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उसको भी चेक कर लीजिएगा। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान रखना। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये है 19 वाला, a writ petition can be filed in the Supreme Court under which article. तो दोस्तों जिस तरीके से रिट जारी करता है हाई कोर्ट आर्टिकल 226 के तहत, उसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट भी रिट जारी कर सकता है आर्टिकल 32 के तहत। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये। ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इस आर्टिकल को heart and soul of the constitution कहा था दोस्तों। बी आर अंबेडकर जो कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, उन्होंने इस आर्टिकल को heart and soul of the constitution कहा था, क्योंकि रिट अगर ये सुप्रीम कोर्ट रिट जारी कर सकती है, ठीक है, जब आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होंगे तो आप जाके सुप्रीम कोर्ट में अपनी अर्जी लगाएंगे तो सुप्रीम कोर्ट रिट जारी कर देगी सामने वाले बंदे के खिलाफ जिसके खिलाफ आपने कंप्लेंट करी है, है ना। तो आर्टिकल 32 याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट क्वेश्चन और important question, world's deepest lake is Baikal lake, Russia. Important है, इसको याद करना पड़ेगा कि सबसे गहरा लेक कौन सा है, बैकाल लेक है दोस्तों, ये है रशिया में है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो भाई फटाफट रिवाइज करवाता हूँ ताकि आपका टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं हो और आपको बहुत कुछ सीखने को मिले, है ना। और लास्ट में, लास्ट में थोड़ी सी बात करेंगे एक मिनट के लिए। अभी ये लोग फटाफट पढ़ते हैं। ये क्या भाई, पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ हुई थी दोस्तों? राजगिरी में हुई थी। ट्रिक बताई थी मैंने, आर वी पी के, पहली राजगिरा, दूसरी वैशाली, तीसरी पाटलिपुत्र और चौथी कुंडलवन कश्मीर। ओके, सेकंड है deepest ocean in the world Mariana Trench, बताइए नॉर्थ पैसिफिक में है या साउथ में है, बताइए आप। थर्ड क्वेश्चन है what is the study of moon, study of moon is known as selenology. Okay, fourth question है earth rotates completely in how, how much time, 23 hour 56 minute 49 seconds. Fifth, what is the name of the world's fresh water lake, Superior lake North America में है। सुपीरियर लोग क्वालिटी के लोग रहते हैं, फ्रेश वाटर पीते हैं, इसलिए अमेरिका के लोग सुपीरियर होते हैं। इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। Mahabharata is also known as Jai Samhita. Who propounded that earth rotates around the sun, Copernicus ने बोला था कि अर्थ सन के उसमें चक्कर लगाता है। Who said planets rotates around the sun, Kepler ने बोला। नाइन्थ क्वेश्चन है light of the sun reaches on earth in how much time, 8 minute 20 second में अपने सन का लाइट धरती पे आ जाता है। टेंथ क्वेश्चन है Jana Gana Mana song accepted on which date, 24 January 1950। Okay, दो दिन पहले, ध्यान रखिएगा। Who made the rules regarding citizenship, president बनाता है। President से रिलेटेड मैंने वीडियो डाल दूंगा, मैं जरूर देखिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स, आपको बहुत हेल्प मिलेगी, hundred, hundred and ten percent guarantee मेरी। वीडियो पसंद नहीं आए तो कमेंट बॉक्स खाली, जो मन में आए बोल देना।
Twelfth, uniform civil code comes under article 44। Marriage, divorce और प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो टंटा होते हैं वो यूनिफॉर्म सिविल कोड देखता है, इतना याद रखिए और इंपॉर्टेंट है, तोते की तरह रट लो इसको। थर्टींथ है equality before law in the article 14 comes from Britain, Britain से लिया गया है ये वाला आर्टिकल, है ना। और आर्टिकल 14 में ये है कि सबको बराबरी का दर्जा दिया जाएगा, किसी के बाप के राज नहीं चलेगा यहाँ, अगर कोई गलती करेगा तो उसको सज़ा मिलेगी। और जितने भी सोर्सेस से कॉन्स्टिट्यूशन से सोर्सेस लिए गए हैं कि इक्वालिटी बिफोर कहाँ से लिया है, इमरजेंसी कहाँ से ली है, अ, President का इलेक्शन कहाँ से हुआ है, ये सारा मैंने प्रॉपर पढ़ा दिया है। POLITY के वीडियोज़ डले हुए हैं, आप जर-, जाके ज़रूर देख सकते हैं प्ले लिस्ट में, वरना मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा दो चार वीडियो, ज़रूर देखिएगा आप, आपको बहुत हेल्प मिलेगी गारंटी वाइज बात की। फोर्टीन है इंडिया का डिस्टेंस नॉर्थ से साउथ है 3214 किलोमीटर, ईस्ट से वेस्ट का डिस्टेंस है 2933 किलोमीटर। सिक्सटीन क्वेश्चन है भैया कि कौन सी जगह पे भागीरथी रिवर और अलकनंदा रिवर मिलती है, तो वो उत्तराखंड में मिलती है, देवप्रयाग नाम की जगह में, ठीक है, गंगा रिवर से मिलती है, ठीक है, गंगा रिवर से मिलती है, गंगा रिवर बनाती नहीं है, गंगा रिवर से मिलती है। और क्या भैया, the fundamental rights can be suspended during emergency by the, by the President of India under which article? Article 359 के तहत President फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड कर सकता है इमरजेंसी जब लगती है। लेकिन मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था, आप सिंसियरिटी दिखाइए और टैलेंटेड साबित करिए अपने आप को कि कौन से वो दो आर्टिकल है जो फंडामेंट, जो इमरजेंसी लगने के बाद भी सस्पेंड नहीं होते हैं। ये क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों, मैं ज़रूर जानना चाहता हूँ, ज़रूर आंसर दीजिए उसका। और ये क्या हो गया, 18 वाला है कि कौन सी रिट जारी कर सकता है हाई कोर्ट, आर्टिकल 226 के तहत रिट जारी कर सकता है हाई कोर्ट। और 19 क्वेश्चन क्या है, writ petition can be filed in the Supreme Court under article 32, जिसको heart and soul of the constitution बोलते हैं। अगर रिट्स बिल्कुल समझ में नहीं आती हैं तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो अपलोड हो जाएगा, जरूर जाके देख लीजिएगा, लिंक में डाल दूंगा, आपको गारंटी मजा आ जाएगा, आप कहेंगे सब, सब कुछ क्लियर हो गया। 20 वाला क्या है, वर्ल्ड्स डीपेस्ट लेक है बैकाल लेक रशिया में। दोस्तों बस खत्म, मैंने पूरा बेस दे दिया, आपसे क्वेश्चन है, आप आंसर बताइए, मैं चाहता हूँ आप इसका प्रॉपर आंसर दें। डीपेस्ट लेक क्या है, अभी आपने पढ़ा है, बताइए कहाँ है, रशिया में है, क्या नाम है। यूनिफॉर्म सिविल कोड कौन से आर्टिकल के अंदर आता है, मैंने अच्छे से बता दिया है, प्रॉपर्टी, डाइवोर्स और marriage. Equality before law is in which article, article 14, article 15, article 16, 17, बताइए क्या है। जनगण मन अडॉप्ट हुआ था, कौन सी तारीख को हुआ था दोस्तों, बताइए जल्दी से। पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ हुई थी, नाम बताइए, ठीक है। चलो इतना था। लास्ट बात यह है दोस्तों, thanks for watching my beautiful friends, you all are beautiful, you all are courageous, brave, हाँ, ब्रेवरी वाले पर्सन, शानदार शानदार। तो अच्छे से मेहनत करो। If you really like this video then please subscribe this channel. और रिवीजन is the key, bar bar revise करिए, गलत फहमी मत रहिएगा कि एक बार पढ़ लूँगा या पढ़ लूँगी तो सब कुछ याद हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। दो तीन बार वीडियो को देखिए, प्रॉपर प्लेलिस्ट में डाल लीजिए और बार बार देखिए जब तक प्रॉपर याद ना हो जाए। और लास्ट बात यह है दोस्तों कि 5 से 6 घंटे हर दिन जो पढ़ाई करेगा, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, वही धूम मचाएगा ज़िंदगी में, क्योंकि कंसिस्टेंट हार्डवर्क जो करता है वो कभी पीछे नहीं हटता है ना, कभी पीछे रह, रहेगा भी नहीं। तो आप कंसिस्टेंट हार्डवर्क करिए, दिल पर हाथ रख के बोलिए क्या मैंने हर दिन पढ़ाई करी, हर दिन कुछ भी हो गया हो, कुछ भी, अगर आपने करी तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। बस यही कहना था दोस्तों। डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर लो अगर शानदार वीडियो चाहिए हो तो। और डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करना क्योंकि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ओके, चलो thank you so much. Never ever give up, be consistent towards your goal and be proud of who you are.